हेलो दोस्तो वेलकम बैक टू माई चैनल स्विप फेसलिप का काभी सारे लोग वेट कर रहे हैं लेकिन ये लॉंच डिले होता जा रहा है कब लॉंच होगी क्या-क्या फीचर्स आपको इसमें मिलेंगे उसकी इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो मेक शुर ये वीडियो पूरी देखना और इस चैनल पर आप नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करना तो दोस्तो फेसलिप वाले स्विप में आपको ज्यादा कुछ चेंजिस नहीं देखने को मिलेंगे लेकिन कुछ इंट्रेस्टिंग चेंजिस इसमें जरूर होने वाले है स्विप टेप ज्यादा पावर प्रोड्यूस करने वाली है दोस्तो अब इसमें आएगा 1.2 लिटर डूल जेट पेट्रोल इंजिन जो प्रोड्यूस करेगा 89 बहप की पावर और 113 न्यूटन मिंडर का टॉर्क ये 4 सिलेंडर इंजिन होने वाला है और सबसे अच्छी चीज इसका माईलेज कम न होके इसका माईलेज ज्यादा होने वाला है इसका mileage 23 km per liter है और ये 2 km per liter ज़्यादा है current वाले model से तो दोस्तों Swift में अब ज़्यादा power आ गई है इसकी वज़े से Swift को चलाने में और मज़ा आने वाला है दूसरे changes की बात करें तो इसका instrument cluster तो दोस्तों अभी वाला जो instrument cluster है वो normal display मिलता है आपको उसमे normal information मिलती है लेकिन फेचलिक में जो आपको MID TFT display मिलने वाला है उसमें आपको बहुत सारे features देखें को मिलेंगे तो चलिए आपको MID में क्या क्या features और information आपको मिलेगी उसकी बात करते हैं जिसमें आपको बड़ा सा clock मिलेगा, power and torque indicator मिलेगा, twin trip meters, odometer, temperature, mileage, range, instantaneous fuel consumption ये सारे आपको information मिलेगी और साथ में आपको digital speedometer का भी option मिल सकता है तो ये सारे information आपको मिलेगी गाईस जो कि बहुत अच्छी बात है ZXI plus यानी top model में आपको cruise control का भी option मिल सकता है जो कि बहुत अच्छा feature रहेगा बाकि इसका जो info 10 में system है वो same अपने current वाले version जैसा ही रहने वाला है तो दोस्तो exterior और interior की look की बात करें तो पहले बात करते exterior की, exterior में आपको पहले dual tone finish का option मिलेगा साथ में जो आपके mirrors रहने वाले है, ORVM वो piano black finish में रहने वाले है और साथ में आपको olive wheel का design भी change मिलेगा जो की बहुत अच्छा होने वाला है, interior की बात करें तो guys इसमें red inserts देखने को मिल सकते हैं आपको steering wheel पे, seat covers पे, gear knob पे और dashboard पे जो interior का look कापी sporty बनाने वाला है एक features में ऐसा है, जो आने की chances काफी कम है, लेकिन वो आना चाहिए, जो है rear race event, दोस्तो grand item news में भी ये feature आता है बाकि dimension में कोई changes नहीं होने वाले है guys, space की बात करें, तो पहले जैसी space इसमें रहने वाली है launch date की बात करें, तो ये February तक launch होनी चाहिए, प्राइजिंग की बात करें, तो ये 10-20,000 रुपीज expensive होगी, नॉर्मन स्विप से, क्योंकि इसमें आपको थोड़े features ज्यादा मिलते हैं, तो दोस्तों आपको new ship facelift के बारे में क्या खयाल है, कमेंच में ज़रूर बताना, अगर ये भी आपको पसंद आया है, तो इसे like करना, और मेरे चानल को subscribe करके मुझे support करना, तो मिलते ह AC किसी और वीडियो में, thanks for watching